स्वागत है आपका हमारे यूटुब चैनल पर आज के इस वीडियो में हिंदी ग्रामर का एक महत्तपों टॉपिक कबर करेंगे जो होगा चंद चंद के बारे में आपको बता दें तो ये विभिन प्रतियोगी परिचाओं में पूछा जाता है और यह वीडियो आपका उन सभी एक्जामों के लिए बेहद मत पोड़ोगी चाहे वो यूपी ट्रिपलेसी हो यूपी पुलीस हो बिहार पुलीस या फिर कहीं पर भी जहां पर हिंदी ग्रामर के कोईशन पूचे जाते हैं वहाँ ये वीडियो आपको काम करेगी चलिए शूरू करें वीडियो उस्से पहले आपको बता दें कि अगर आप चाहते हैं इसका पीडियो या फिर इसको लाइन बाइ लाइन पढ़ना या फिर हिंदी ग्रामर का इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर सस्क्राइब करें उसके बाद बेल आइकन दबाएं उसमें आल सेलेक्ट करें इसी तरह की बेटरिन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए वीडियो सुरू करने से पहले हम क्लियर कर दें कि यह वीडियो सभी जामों के लिए महत्पूर होगी जहां पर हिंदी ग्रामर की क्वेशन पूछे जाते हैं इससे पहले हमने हिंदी ग्रामर की धेर सारे वीडियो बनाया है जैसे कि संग्या, सरवनाम, समास, कारक, प्रत्य, रस, अलंकार अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो उनका लिंक भी चैनल के प्ले लिस्ट में या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा चंद है ये चद धातु से बना हुआ है अब जब इस सब्द से बना हुआ है तो इसका मतलब क्या होता है तो चंद धातु का मतलब होता है अहादित करना मतलब की खुस करना अगर हाई लेवल का आपका एक्जाम है जैसे कि कोई भी टेट एक्जाम तो वहाँ पर ये तो इसका मतलब यह होता है कि नियमित संख्याओं का बिन्यास जैसे कि छंद में आप पढ़ेंगे तुक लाय और भी इसी तरह के कई तो यानि कि आपको यह जानना होगा कि वाड़ो या फिर मत्राओं के नियमित संख्या के बिन्यास से यदि कोई आलाद पैदा होता है तो इसे कहते हैं चंद देखेंगे चंद के बारे में चंद के कुल मिला के साथ अंग होते हैं जिनको आप इस स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यहां पर जो पहला है इसे कहते हैं चरड या फिर पद कहा जाता है या फिर कहीं कहीं पाद भी कहा जाता है दूसरा होता है वाड के लिए रुखना और सतवा होता है तुक मतलब की तुक बंदी तो चंद के कुल्मिला के साथ अंग होते हैं अभी आगे हम इन सबके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले देखे शुरू करते हैं एक एक से पहला चरड पद या फिर पाद त यहां पर पहला होगा यहां दूसरा यहां तिसरा यहां चोथा तो यह चार चरड होते हैं अगर इसमें से इसकी बात करें तो इसको चतूर्थ कहेंगे इसको दूसरा कहेंगे तो ऐसा नहीं है कि सब में इसी तरह ही कंडिशन होगी यह कुछ खास चरड में ही होता है जैसे जैसे कि आप दोहा देखेंगे, सोठा देखेंगे, तो इन में चार-चार चरण होते हैं, प्रते एक पक्ति को दल काते हैं, जैसे कि अगर पहले और दूसरे को जोड लिया जाए, तो इन दोनों को मिला करके दल काते हैं, हिंदी में कुछ ऐसे चंद है जहां पे छे-छे पक देखेंगे, लेकिन अगर दोहा और रोला दोनों को एड़ कर दिया जाए, तो इससे बनती हैं कुंडलिया, और दूसी तरह चपए बनाने के लिए आपको रोला और उलाला को मिलाना पड़ता है, अभी तो आपने देखा चरण के बारे में, तो चरण भी दो तरह का होगा एक होगा समचरण और दूसरा होगा बिसमचरण, समचरण का मतलब की दूसरा और चोता, बिसमचरण का मतलब की पहला और तीसरा, अब बात करते हैं वर्ड और मातरा के बारे में, तो वर्ड का मतलब होता है अच्छर, तो चाहे या अच्छर हरस्व भी हो सकती है, या फि जैसे कि हलंत सब्द में राजन सब्द में नौ में सभी तक्षर का प्रियोग हुआ है जैसे कि कृष्ण में स्वा आधा है तो उसे वाण नहीं माना जाएगा मतलब जहां पर आधा होगा उसे पूरा वाण नहीं माना जाएगा वाण खास करके दो तरह के नहीं तो कहीं कहीं आपको तीन तरह के भी देखने को मिलेगा छंद की बात करें तो छंद में आपको वर्ड दो ही तरह का मिलेगा पहला हरस्व स्वर जिनके उचाड में कम समय लगता हो दूसरा होता है दिर्ग स्वर जिनके उचाड में हरस्व से जादा समय लगता हो हरास्व मतलब की ओ, ई, उ, रे इस तरह और दिर का मतलब की आ, बड़ी इ, बढ़ाओ, ए, आए, ओ, और ओ, इनसे जो मत्राय बन सकती हैं, जो उधार बन सकते हैं, यहाँ पे आप उनको देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं, लेकिन बता देएं कि अगर आप इसे लाइन बै लाइन पढ़ना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो इस वीडियो को देखने के बाद आप पे जाएए, आप पे जाके आप उसे लाइन बै लाइन पढ़ सकते हैं कभी भी, मातर का मतलब यह होता है कि जब हम किसी ध्वनी या फिर्वन का उचाड करते हैं, तो उस दोरान को हम क्या कहते हैं, मातरा, हरस्व के उचाड में हमने आपको बताया कि जो समय लगता है, वह दिर्ग से आधा लगता है, मतलब कि हरस्व में कम लगेगा, दिर्ग का आप उचाड के वर्ड के बारे में यहां पर देखिए कुछ ऐसे चिन आएंगे जो कि आपको उनको लगू में काउंट करना होगा कुछ ऐसे होंगे जिनको गुरू में जैसे अगर लगू की बात करें तो इसमें ओ, ई, उ, और री लगू मतलब कोई छोटा और अगर गुरू वाला इसका पता आपको वीडियो के आगे चलेगा कि इसकी क्या जुरू पढ़ने वाली है जैसे कि अगर गूर लर में आप देखेंगे तो इस तरह है जैसे कि जो बड़ी मतराय वाली हैं धिर्ग वाली गूरू वाले में काउंट किया जाएँगे आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि छंदर में संख्या और क्रम तो इसका भी बहुत बड़ा रोल है यहाँ पे कितनी संख्या है इसका क्रम क्या है यह भी आपको देखना पढ़ता है यहाँ पे अगर आपको बता दें गणों के बारे में तो ये कुल मिला के 8 गण होते हैं कई बार पर इछाओं में पूछा गया है कि हिंदी ग्रामर में कितने गण होते हैं तो ये होते हैं 8 गण अगर इनको आप 60 भासा में मतलब 60 में याद रखना चाहें तो ये है यामाता राजबान सलगा या माता, राज़भान, सलगा यह आप 60 में याद रख सकते हैं लेकिन अगर आपको विश्टार में चाहिए तो पहला होता है यगड, मगड, तगड, रगड, जगड, भगड, नगड और सगड साथ में याद रखिए या माता, राज़भान, सलगा तो हिंदी में आठ गंड होते हैं यह आपको पूरी अच्छी तरीके से याद कर लेना है जैसे कि अगर हम यह माता के बारे में देखें यह माता तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ में कितनी मंत्राय में तो यह हरस्व में आएगा जब हरस्व में आएगा तो इसमें आपको एक मंत्रा काउंट करना है एक मंत्रा के लिए आपको इस तरह लिखना होगा ठेक जहां पे दो मंत्रा है आएंगे गुरू आड होगा वहां पे आपको इस तरह लिखना होगा जैसे माता में आ का मांतरा है तो आ हमने आपको कहां बताया था दिर्गवाले में मतलब गुरू मतलब की बड़ा तो यहां पर देखिए यहां पर यह बनाया गया है मतलब की दो काउंट किया गया है उसी तरह ता में भी दो होगा यानि कि यह माता में आप इस से तब वो अच्छा लगेगा ऐसा नहीं कि आप किसी भी लाई में पढ़ें तो जो लाई या फिर प्रवा होता है उसे कहा जाता है गती हर चंद का पढ़ने का अलग-अलग तरीका है जैसे कि अगर आप चौपाई अरिल और पदरी की बात करें तो इन तीनों चंदों में 16- बीराम मतलब की समय के लिए रुखना जैसे कि आप किसी का उचाड कर रहे हैं और सांस लेने के लिए थोड़ा सा रुखते हैं तो उसे कहेंगे चंद में यति या फिर बिराम कई ऐसे चंद होंगे जिस पे आपको थोड़ी दूर में बिराम मिलेगा कई ऐसे चंद होंगे जहाँ आपको बहुत पहले ही बिराम मिल जाता है यह अकसर ऐसा होगा कि जो छोटे चंद होंगे उसमें जो यती होगा मतलब कि बिराम होगा यह चरड के अंत में होगा चरड काने का मतलब क्या है जैसे कि यहां पर पहला यहां बिराम दूसरा तो यहां पर यह जो एक है इसको चरड का जाता है ठीक पूरे एक को चरड का जाता है जो यहां पर आके खतम हुआ है तो इस तरह आप देखेंगे कि विराम आण हर एक चंद में देखने को आपको मिले गा चोटे चर्डों में चोटे चंदों में चरारकयंत में और बड़े चंद में यह अंत में मिलता आय सिध क्ला Spark की बात करें तो तुक मतलब होता कि जैसे कि अब यहां पे आप देख सकते हैं हम को बहुत अाती इबाती हिंदी हमको बहुत है बहुत है प्यारी हिंदी दोनों के लाश्ट में हिंदी है तो एक तरह से तुक बंदी हो गई लेकिन अगर आप इसमें देखें का बिसर्जक हूं प्रेरग्ततों के अबाओं में लेखनी अटक गई है का बिसर्जनेटू तो कहीं पर कोई भी नहीं मिल रही है तो वहीं हम बताना चाहते हैं कि चंद में तुक भी होता है कुछ ऐसे चंद होंगे जहां पर तुक होगा तो उसे हम तुकांत कहेंगे जहां पर तुक नहीं होगा उसे हम और तुकांत चंद कहेंगे यानि कि एक हो गया तुकांत चंद दूसरा हो गया औ और तुकांत चंद तुक में भी दो तरह के होंगे पहला होगा तुकांत कविता और दूसरा होगा और तुकांत कविता जैसे कि अगर तुकांत कविता की बात करें तो जब चरण के अंत में वाड़ो के अबरती होती है तो उसे हम तुकांत कविता कहते हैं जैसे कि हमको थे प्यारे हिंदी और अगर अतुकांत कविता की बात करें तो जब चलड के अंत में वाड़ो की अविर्थी नहीं होगी तो इसे हम कहेंगे अतुकांत कविता जैसा कि यहां पे आप देख पा रहे हैं आगे बढ़ें तो अगला है कि चंद के भेद के बारे में अब देखिए अभी तक जो था यह हाई लेबल के एक्जामों में पूछा जाता था लेकिन अब से इस वीडियो में जो भी होगा यह आपका जो 10 और 12 लेबल पे एक्जाम होते हैं चाहे जो भी हो चाहे यूपी ट् करने काश्यों पूछे जाएंगे यहां से मिलेगा चंद के कुल मिला के तीन भेद होते हैं पहला होता यह वाडिक ब्रित चंद जिसमें की वअचतरां की करना होगी और तीसरा होता है मुक्त चंद याने कि इसमें कोई भी प्रतिबंद नहीं होगा कितने भी वाड़ों हो हो सकती हैं खास करके चंद के तीन बेद होते हैं वाडिक मात्रिक और मुक्त मतलब की जहां पर कोई भी रूल का पालन करना जरूरी नहीं है वाडिक मतलब की जहां वाडों की काउंट की जाएगी मात्रिक मतलब की जहां मत्राओं का काउंट किया जाएगा अब देखते हैं स सभी चंड़ों में वाडों की संख्या समान होगी। इसमें लगुड़ू का क्रम समान रहता है लगू मतलब कि जो ओ है छोटी इ है छोटा उ है गुरू मतलब कि दिर्गवाले मतलब की आ बड़ी इ बड़ा हूँ तो इनका जो करम है लगवक समान रहता है कुछ प्रमुख वाडिक चंदों के बाओरे में जानिए जैसे कि प्रमारिका इसमें आठेवरोड होते हैं स्वागता भुजंगी सालिनी एंद्रवजा दो धक इन सभी में 11 वोड tortainky वैसेस्त भुजंग प्रयाग दुर्थ विलंबती तोटक इन्न सभी में 12 वोड़ोड होते हैं बसंत तिलिका 14 वो सिकर्रिडी इसमें 17 वर्ड होते हैं स्रादूल विक्रड़ती 19 वर्ड होता है इस्तंधरा 21 वर्ड सवय्या 22-26 घनाच्छरी 31 रूप घनाच्छरी 32 देव घनाच्छरी 33 कभी तिया फिर मनारड 31-33 तो ये तो आप पूरा मतलब वाडिक्छन जितना आप से पूछा जा सकता है इसमें महत्रपूर्ण क्या है ये भी जान लीजिए कौन-कौन अभी तक परिशाओं में पूछा जा चुका है रही बात कि आप इससे अगर लाइन बाई लाइन पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो देखने के बाद उसे अप पे जाईए वहाँ पे आपको हिंदी ग्रामर में जाना होगा वहाँ पे आप जाके इसे असानी से पढ़ सकते हैं जिस तरह यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल रहा है उस तरह वहाँ पर भी आपको लिखा हुआ मिलेगा यहाँ पर देखिए कई बार प्रमारिका के बारे में पूछा गया है उसके बाद से प्रमारिका के साथ टोटक भी एक दो बार पूछा गया है तोटक के बाद अगर आप देखेंगे तो सवहिया को पूछा गया है बहुत बार सवहिया के बारे में पूछा गया है घनाच्छरी के बारे में पूछा गया है और देव घनाच्छरी के बारे में पूछा गया है कहने का मतलब यह है कि जिनको अभी हम बता रहे हैं ये बेहद महत्पूर्ण है बाकि सबको आप अपनी जनकारी के लिए याद कर सकते हैं यही प्रमुख वाडिक चंद है जो कि विविन परिशाओं में पूछे जाते हैं अब देखिए ये तो था वाडिक चंद अब बात करेंगे मातरिक चंद के बारे में मातरिक चंद के सभी चंडों में मातराओं की संक्या समान होती हैं लेकिन लगू और गुरू के करम पे ध्यान नहीं दिया जाता है जैसे अभी आपने वाड़क चंद देखा जिसमें सभी में वाड़ो की संक्या समान होती है अब ये मातरिक चंद है मातरिक चंद में भी कई तरह के होगे जैसे कि आपको सम मातरिक चंद मिलेगा अर्द सम मातरिक चंद मिलेगा और विसम मात्रिक छंद मिलेगा तो सबसे पहले हम बात करेंगे सम मात्रिक छंद के बारे में सम मात्रिक छंद का मतलब यह होता है इसमें जो मुख्य है इसमें है अहिर जिसमें 11 मत्राय होती है तूमर 12 मत्राय मानव 14 मत्राय और अरिल, पद्धरी, पद्धाटिका और चौपाई इसमें 16 मात्रा हैं चौपाई को इस्टार मार कर ये बहुत बार पूचा गया है चौपाई के बारे में पूचा जाता है कि कितनी मात्रा होती है या फिर ये मातरिक चंद है या फिर वाडिक चंद है ये बहुत बार पूचा गया है प्यूस वर्स या फिर सुमेरू दोनों में 19 मातरा होती है रादिका 22 मातरा होती है रोला, दिकपाल, रुपमाला इन तीनों में 24 मातरा होती है गीतिका में 26 और हरी गीतिका में 28 ये दोनों बहुत बार पूछा गया है इसी तरह सरसी में 27, सार में 28 और तांटक में 30 मात्राइं होती हैं अल्हा में 31 मात्राइं होती हैं तो देखें मातरिक चंद में जो सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है ये है चौपाई, गेतिका, हरी गेतिका और रोला ये तीन-चार ऐसे हैं जो कई बार परिछाओं में रिपिट किये गए हैं ये तो था मात्रिक चंद के अंतरगत पहला सम मात्रिक चंद अब देखेंगे बिसम मात्रिक चंद को लेकिन उससे पहले आप देख लिजिए और्द सम मात्रिक चंद जैसा कि आपको नाम से ही पता चल जाता है कि और्द सम मात्रिक मतलब की आधा बराबर इसमें आता है बरवे जैसे कि इसमें विसम चरण में बारा मात्रा हैं होंगी और सम चरण में साथ विसम कहने का क्या मतलब है तो पहला है और तीसरा सम कहने का क्या मतलब है दूसरा और चौथा जैसे अगर हम उदारण के लिए आपको समझा दें तो आप देखें कारज धीरे होते हैं काहे होते अधीर तो ये पहला हो गया ये दूसरा हो गया समय पाय तरुवर फरे के तक सीचो नीर ये तीसरा हो गया और ये चौथा हो गया ठेक तो यहाँ पर आप पहले और तीसरे की बात की जाएगी कारज धीरे होते हैं समय पाय तरुवर फरे तो इन्हें आप देखेंगे कि बिसम चरड कहा गया है लेकिन अगर इस दूसरे और चौथे की बात करें तो इनको सम चरड कहा गया है तो जो बरवे होता है इसके बिसम चरड में 12-12 मातरा होती है और सम चरड में 7 मातरा होती है उधारत देते हैं दोहा पे तो दोहा के बिसम चरड में 13-13 मातरा है और सम चरण में 11-11 मात्रा है देखिए 20 सम में था 13 और सम में था 11 यानि कि पहले और तीसरे में 13-13 दूसरे और चोथे में 11-11 मात्रा हैं होनी चाहिए अगर ऐसा होता है तब ही हम कहेंगे कि यह दोहा है नहीं तो यह दोहा नहीं है आप काउंट कर सकते हैं यह दिर्ग वाला है इसका 2 होगा 2-1-3-4 और इसका 2 होगा देखिए यहाँ पे 2 को यस लिखना है फिर से इस पे एक मात्रा है यहाँ पर भी 2 होगा यहाँ पर भी 2 होगा यहाँ पे कोई मात्रा नहीं है एक होगा और यहाँ पर भी दो होगा count करिए 2, 3, 4, 5 2, 7, 2, 9 और 9, 2, 11, और 2, 13 13 हो गया न? अब देखिए तीसरे वाले में count करिए 1, 1, 1 3 हो गया, इसमें 2 होगा क्योंकि आका मंतरा है तो 3, 2, 5 और इसमें 1 होगा 6 इसमें 1 होगा 7 इसमें 1 होगा 8 क्योंकि छोटा हो मंतरा है इसमें 1 होगा 9, 10, 11 और इसमें 2 होगा क्योंकि आका मंतरा है तो यह भी होगा 13 यानि कि 2 हाथ तभी हम उसको कहेंगे जब उसके पहले मतलब कि इसमें तीसरे मतलब कि इसमें 13-13 मंतरा हो 13 से 1 कम नहीं तेरा से एक ज़्यादा नहीं अब बात करते हैं इसके दूसरे और चौथे चरड़ में दूसरे और चौथे चरड़ को क्या कहते हैं समात्रे सम कहते हैं सम चरड़ कहते हैं तो इन सम चरड़ों में देखेंगे तो इसमें 11-11 होना चाहिए जैसे कि इसमें दो होगा इसमें भी दो होगा यहाँ पर देखिए दो दो यहाँ पर भी दो होगा यहाँ पर एक होगा यहाँ पर एक होगा यहाँ पर दो होगा और यहाँ पर एक होगा तो दोहा के विसम चड़ा में 13-13 सम में 11-11 मत्रा होती है बात करें सोठा की तो सोठा में बिल्कुल दोहा का उल्टा होता है मतलब कि क्या होगा तो सोठा के अगर बात की जाएगी तो यहाँ पर लिख देते हैं तो सोठा में होगा विसम में 11-11 और सम में सम में हो जाएगा 13-13 ठीक है? तो ये होगा सोठा में सोठा दुआ का उल्टा होता है बहुत बार पर इछाओं में ये question पूछा गया है अब बात करते हैं उलाला का तो उलाला के विसम में होता है 15 और सम में होता है 13 मतराओं की counting कैसे करनी है अभी हमने आपको बता दिया है अब देखेंगे विसम मातरिक छंद के बारे में जैसे की विसम मातरिक छंद में कोई रूल नहीं है यहाँ पे दो पदो को जोड़ करके विसम मातरिक छंद बनाया जाता है जैसे कि दोहा और रोला को जोड़ दिया जाए तो बन जाएंगी कुंडलिया रह्मन की कुंडलिया आपने पड़ा होगा तो ये दोहा और रोला को जोड़ कर बनाए जाती है उसमें आप देखेंगे तो सुलू की लाइन अंतवाली लाइन से हमेशा मिलती है उसी तरह जो छप्पा है ये रोला और उलाला को मिलकर बनाया जाता है परिश्चा में पूछा कैसे जाएगा तो पूछा जाता है कि कुंडलिया किनके किनके मिलाने से बनती है आप सनो जाएगा दोहा सोठा, दोहा रोला, रोला उलाला, दोहा और रोला तो इस तरह आपको वहाँ पर उत्तर बताना होता है तो यहाँ पर आपने देख लिया दोहा के बारे में जैसे कि हमने आपको पूरे अच्छे तरीके से काउंट करके बता दिया जहाँ पर भी मात्राओं का काउंट करना होगा इसी तरह मत्राओं का काउंट होगा अगर आपको कहीं पर भी कोई कन्फूजन है तो आप वीडियो के कमेंट बाक्स में कमेंट कर पाएंगे कमेंट बाक्स में लाइब चैट बाक्स में नहीं कमेंट बाक्स में आपको कमेंट करना होगा और आप इस वीडियो को देखने के साथ इसको जरूर पढ़ें उसके लिए आपको एप पे जाके इसको पढ़ सकते हैं बढ़ते हैं आगे आपने दुछा देख लिया जो ज़्यादा पूछे जाते हैं परिचाओं में उनको हमें आप एक कबर कर लेंगे दुछा के बाद आता है सोठा जो कि बहुद मत पूड़ है जैसे कि हमने आपको बताया कि जो सोठा होता है ये दुछा का उल्टा होता है इसके तीसरे और पहले में 11-11 और दूसरे और चौते में 13-13 मत रहं होती है आप देखेंगे कि बिलकूल उल्टा है उसका यह है कहे जुपावे कौन बिद्या धन उद्दम बिना जो पंक की पौन बिना डुलाए ना मिले तो यह एक सोठा है सोठा दोहा का उल्टा होता है यह आपको नहीं बोलना है count करना चाहें तो count कर सकते हैं इसका 1, इसमें 2 इसमें 1, इसमें 2 इसमें फिर 2 इसमें फिर 2 और इसमें 1 count करिए 2, 1, 3, 2, 5, 2, 7 और 7, 1, 8, 8, 2, 11 8, 2, 10 और 10, 11 11 हो गया है आप मातरा इसको जोड़ेंगे तो 13 हो जाएगा आप खुद जोड़ सकते हैं वीडियो जादे बड़ी ना हो इसलिए हम इसको जल्दी कवर करेंगे अब देखते हैं रोला के बारे में तो रोला एक मातरिक छंद होता है रोला में यह होता है कि इसमें जो 4 चरड़ देखे जाते हैं और 4 चरड़ के परतीक चरड़ में 11 और 13 के करम में 24 मातराएं होती हैं मतलब कि यहां से और यहां तक मातराएं होंगी 24 टूटल के बात कर रहा हैं लेकिन पहले बिराम तक 11 होंगी और बिराम के बाद लास्ट में यह होगा 13 जैसे नीलामबर परिधान हरित पट है सुन्दर हरित पट पर सुन्दर है सूर्य चंदर यूग मुकट में इखला रतना कर है नदिया प्रेम प्रवाह फूल तारे मंदन है बंदी जनखग ब्रिंद सेजफन सिंहासन है तो यह है करूला रूला में आपको याद रखना है कि चार लाइने होती है मतलब चार चरण होता है चार चरण में सब में 24-24 मातरा हैं होती है और पहले चरण में मतलब कि यहाँ पर आपको 11 देखने को मिलेगा बाद में 13 होता है और इसके अंत में दो गुरू और दो लगू जरूर होते हैं दो गुरुद, गुरु मतलब के बड़ा वाला मातरा, लगु मतलब के छोटा वाला मातरा, तो यहाँ पर जो उधारण लिया गया है, आप इसे भी थोड़ा बहुत याद रगिए, अगर आप जाके पढ़ेंगे, तभी आपको जादा याद रहेगा, क्योंकि परिछाओं मे कई बर पूछा जाता है, कि यहाँ पर एक उधारण दिया गया है, बताईए कि यह क्या है, तो अगर आपको इसका रूल याद रहेगा, कि यह 11 और 13 कुल मेला के 24 होता है, तब आप बता पाएंगे, और नहीं, तो आपको उधारण कर याद है, तब भी आप बता सकते हैं, अगला है चौपाई, तो चौपाई या एक मातरिक छंद होता है, इसमें भी चार चरण होते हैं, और इसके हर चरण में 16 मातराएं होती हैं, चरण के अंत में गुरू और लगू नहीं होता है, लेकिन दो गुरू और दो लगू हो सकते हैं, मतलब कि जरूरी नहीं है, कि हो लेकिन हो सकते हैं यहां पर एक उधार दिया गया है लेकिन यह आधा ही है यह भी दिदाम सभी समुझावा गुरुपजब पजम हर्दसिर नावा आगे बढ़ते हैं देखेंगे और भी उधारों को लेकिन उसे पहले देखिए कुंडलिया के बारे में हमने आपको बताया कि यह बिसम मातरिक चंद होता है बिसम क्यों कहा जा रहा है तो बिसम इसलिए कहा जा रहा है कि इसमें दो चीजों को जोड़ा गया है जैसे घर का जोगी जोगना आनगाओं का सिद्ध बाहर का बकहंस है हंस घरेलो गिद हंस घरेलो गिद उसे पुछे ना कोई जो बाहर का ह कोई समाधार ब्याता सोई चित्य वित्य या दूर कभी न किसी की होगी बाहर ही धक्के खाएगा घर का जोगी यहां पर देखिए कुंडलियों को पहचानने का सबसे अच्छा तरीका है जहां पर यह दुआ खतम होगा यहां पर यह तुरंत रिपीट होगा कहीं पर भी कोई कुंडली होगी तो वहां पर आपको यह वाली कंडिसन देखने को जरूर मिलेगा जैसे हंस घरेलो गिद हंस घरेलो गिद जिस पर खतम हुआ है उसी से फिर सुरू हो गया है तो यह कुंडलियां होती है इनमें च्छे चरड़ होते हैं दो चरड़ में जो पहला दो होता है तो 13-11 कि मैं सब्सक्राइब करें सोटा में क्या होता है इस्वाथा में क्या होता है यह आप कमेंड करके बताई यह तो दो हमें 13-14 आप गिंज सकते हैं एक दो तीन चार पांच छे सात आठ नौदस 11 और इसमें दो 13 13 हो गया और इसके बाद जो यह चार चरड़ मि पहले दुहा है और छे चरण में है तो यह कुंडलिया हो गई या फिर आप यह भी देखिए कि रिपीट हो रहा है जब रिपीट हो गया तो यह कुंडलिया ही होंगी अब देखते हैं अंतिम जो की है मुक्त चंद पहले इससे क्वेस्टन नहीं पूछे जाते थे लेकिन अब इससे क्वेस्टन पूछे जा रहे हैं विभिन परिछाओं में इससे क्वेस्टन पूछे जा रहे हैं इसलिए इसको पढ़ना भी जरूरी है बात करें मुक्त चंद या फिर मात्रा का कोई भी प्रतिबंद नहीं होता है ना ही इसमें चरड की संख्या पता है ना ही वडो की संख्या पता है इसमें इसके कोई भी वस्ता नहीं है इसमें नाद और ताल पर मिला करके कोई भी पक्तियां लिखी जा सकती है जो एक गतिसील के रूप में हो जैसे कि कई बार एक्जामों में पूछा गया है कि कोई मुक्तक छंद का उधारण बताईए तो सही उत्तर वहाँ पे जरूर होता है जूही की कली जो की निराला की किपता है जूही की कली बहुत बार यह उदारण में पूछा गया है जूही की कले इसको most important आप कर लेंगे मुक्तक छंद को आप देख सकते हैं कि यहां पर लिखा गया है कि यह आधुने की उक्की देन है पहले की परिच्वां में नहीं पूछा जाता था आसे 5 सल पहले नहीं पूछा जाता था लेकिन अब UPAAAC भी पूछ रहा है यूपी टेट भी पूछ रहा है तो कई जगह इसे पूछा जा रहा है तो आपको इसे भी पढ़ना होगा रूल के बारे में ये जानिए कि यहाँ पे वार्ड और मात्रा का कोई भी रूल नहीं होता है ये सबसे परे होता है इनमें किसी भी तरह की पक्तियों को नाद और लहे के अधार पर ला करके गतिसिल किया जाता है उदारड है जुई की कली जो की निराला की कपता है जैसे की वह आता दो टूक कलेजे के करता पस्ताता पत्पराता पेट पीट दोनों मिलकर एक चलहा लकुटिया टेक मुठ्छी भर दाने को भूख मिटाने को मुठ्छी पुरानी जूलिफ का पहलाता दो टूक कलेजे करता पस्ताता पत्पराता हो सकता है यह आपने कहीं पढ़ा हो हिंदी के बुक में तो यह मुक्तक चंद का उदारड है जहां पे कोई पता नहीं कि कितने वाड है कितने हमात्रा है इसका कोई भी मतलब नहीं होता है तो बस आज के इस वीडियो में इतना है इस वीडियो को लाइक करने के साथ उस एप को जरूर डाउनलोड करें जहां पे आप इसे पढ़ सकते हैं लाइन बाई लाइन वहां पे आपको बिना बुक के आप पूरी हिंदी की तयारी कर पाएंगे तो आज के इस वीडियो में इतना है इस वीडियो को लाइक करिए आप को डाउनलोड करने के साथ कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी आज के इस वीडियो में इतना है थैंक्यो